दोस्तों, आज हम आपको नमक एक ऐसे टोटके के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे आप ना सिर्फ धनवान बन सकते हैं बल्कि अपने सारे वास्तु दोषों को मिटा सकते हैं। जैसे कि आप सबको पता है, नमक कई प्रकार के होते हैं, जैसे सेंधा नमक जिसे पहाड़ी नमक भी कहा जाता है, समुद्री नमक, काला नमक, सामान्य नमक आदि। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार नमक को चंद्र और शुक्र का प्रतिनिधि माना जाता है। नमक को कुछ लोग राहु का प्रतीक भी मानते हैं। नमक को यदि आप किसी स्टील या लोहे के बर्तन में रखते हैं तो ये चंद्र और शनि का मिलन होता है। ये रोग और शोक का कारण बन जाता है। नमक को किसी प्लास्टिक के पात्र में भी नहीं रखना चाहिए। नमक सिर्फ प्लास्टिक के पात्र में रखने से ही बुरा असर नहीं कर पाता। नमक का गिरना भी अच्छा नहीं माना जाता। भोजन पकाते समय भोजन को चखे नहीं, उससे भोजन की पवित्रता नष्ट होती है और दरिद्रता आती है। नमक को कांच की प्याली में भरकर उसके अंदर 4-5 लौंग डालने से घर में धन की बरकत बनी रहती है और लक्ष्मी का आगमन होता है। जिस तरह थोड़ा सा नमक खाने को स्वादिष्ट बना देता है, ठीक उसी तरह थोड़ा सा नमक हमारी लाइफ में भी खुशियां घोल देता है। ये vastu shastra की मान्यता है कि नमक के पानी से पोछा लगाने पर घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। पर ध्यान रहे, गुरुवार को ऐसा करना वर्जित माना जाता है। सेंधा या खड़े नमक का एक टुकड़ा बेडरूम में कोने में रखें। इस टुकड़े को महीने भर के बाद बदल दें और दूसरा नया टुकड़ा रख दें। इससे पति पत्नी में कलेश नहीं रहेगा। और अगर कोई लंबी बीमारी से ग्रसित है तो उसके सिरहाने कांच के एक बर्तन में नमक रखें। एक सप्ताह बाद उस नमक को बदलकर दोबारा नमक रख दें। धीरे धीरे सेहत में सुधार होने लगेगा। नमक हर तरह की गंदगी को हटाने वाला रसायन है। एक कांच की कटोरी में खड़ा नमक भरें और इस कटोरी को बाथरूम में रखें। इस उपाय से भी नकारात्मक ऊर्जा दूर हो सकती है। हर माह कटोरी में नमक बदल लें। पुराने नमक को फेंक देना चाहिए। नमक हमें बुरी नज़र से भी बचाता है।
अगर किसी व्यक्ति को बुरी नज़र लग गई हो तो एक चुटकी नमक लेकर 3 बार उसके ऊपर से घुमा लें, फिर उस नमक को बाहर फेंक दें। मान्यता है कि ऐसा करने से सभी दोष दूर हो जाते हैं। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी आप इसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बेल आइकन ज़रूर दबाएं। और दोस्तों, इस कोरोना के समय में अपना और अपने फैमिली मेम्बर्स का खास ध्यान रखें। नमस्कार।